Hello everyone, welcome back to my channel Easy English Lessons. तो आइए हम देख लेते हैं ऐसे सेंटेंसेस जिनके अंदर हमको बोलना होता है थोड़ी देर में वो आने वाला है या फिर kuchh der me वो आने वाला है, थोड़ी देर में ट्रेन पहुंचने वाली है, कुछ देर में मूवी शुरू होने वाली है या फिर कुछ देर में खाना बनने वाला है। तो गाइस इस इनके अंदर दो चीज़ें कॉमन है, थोड़ी देर में या कुछ देर में, और दूसरा वाला है यानी कोई काम फ्यूचर में होने वाला है। तो कुछ देर में या थोड़ी देर में, इसके लिए हम यूज़ करते हैं in a while का। और कोई काम जो फ्यूचर में होने वाला है उसके लिए हम यूज़ करते हैं about to का। तो हम इसके स्ट्रक्चर को देख लेते हैं। सबसे पहले हम सब्जेक्ट को रखते हैं और फिर हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं। हेल्पिंग वर्ब में is, am, are, was, were में से कोई एक आ जाएगा और उसके बाद about to को रखते हैं और फिर वर्ब रखते हैं और लास्ट में हम in a while को लगाते हैं। तो आइए हम इसको अच्छी तरह से समझने के लिए कुछ एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं। तो आवर फर्स्ट एग्जाम्पल इज़ कुछ देर में खाना बनने वाला है या फिर थोड़ी देर में खाना बनने वाला है। हम इसको कैसे कहेंगे? The food is about to ready in a while. The food is about to ready in a while. Ready है आप कुक भी लगा सकते हैं, the food is about to cook in a while, है ना, ऐसे भी कह सकते हैं। अगला एग्जाम्पल है थोड़ी देर में वो आने वाला है, यानी he is about to come in a while. He is about to come in a while. Please guys like the video for my motivation. अगला एग्जाम्पल देखते हैं, थोड़ी देर में घंटी बजने वाली है, स्कूल की बेल बजने वाली है फिर, है ना, तो आप इसको कैसे कहेंगे? The bell is about to ring in a while. The bell is about to ring in a while. Next example, थोड़ी देर में सभा शुरू होने वाली है, सभा यानी कि मीटिंग शुरू होने वाली है, तो आप इसको कैसे कहेंगे? The meeting is about to held in a while. The meeting is about to held in a while. Next example, थोड़ी देर में मूवी शुरू होने वाली है या फिर कोई शो शुरू होने वाला है, तो आप इसको कैसे कहेंगे? The movie is about to start in a while. The movie is about to start in a while. अगर कोई शो है तो आप मूवी कहेंगे शो रख देंगे, the show is about to start in a while. If you haven't subscribe to my channel please do subscribe, है ना, and press the bell icon so that you could get notifications whenever new videos posted. तो आगे हम अगला एग्जाम्पल देखते हैं, थोड़ी देर में वो जाने वाला है, यानी he is about to go in a while. He is about to go in a while. थोड़ी देर में ट्रेन पहुंचने वाली है या फिर बस पहुंचने वाली है, तो आप इसको कैसे कहेंगे? The train is about to arrive in a while. The train is about to arrive in a while, या फिर the bus is about to arrive in a while. तो उम्मीद है गाइस आपने इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा, है ना। तो आप हमारे साथ इसी तरह बने रहें, हम कुछ ना कुछ नया इसी तरह से सीखते रहेंगे। सो गाइज आई होप, है ना, you have subscribe my channel. और अगर आपने किया नहीं है अभी तक सब्सक्राइब तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तब तक के लिए हम मिलते हैं आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.